इस वीडियो में जो हम मैच कवर करेंगे वो होगा स्कॉटिश लीग का फुटबॉल मैच, जो खेला जाएगा सेल्टिक एफसी और सेंट मीरेन के बीच में। तो दोनों टीम में से आज के मैच में कौन सी टीम एक स्ट्रॉन्ग टीम और कौन सी टीम एक वीक टीम है, इस टॉपिक पर हम डिटेल्स में चर्चा करेंगे। और ये टॉपिक भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है कि कौन सी टीम इस मैच को विन करेगी और कितना गोल स्कोर करेगी और किन ग्यारह प्लेयर्स को आज के मैच में लेकर चलना है और उन्हीं ग्यारह में से किसको कैप्टन और किसको वाइस कैप्टन देना है। ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको इसी वीडियो में स्टेप बाय स्टेप दी जाएंगी। आप वीडियो को ध्यान से और कंप्लीट देखना, बीच में बिल्कुल भी स्किप मत करना। ओके, तो दोस्त अब हम इन दोनों टीम की जो पॉइंट टेबल है उस पर आ चुके हैं। देखो, सेल्टिक इस लीग की टॉप टेबल टीम है और सेंट मीरेन इस लीग की फिफ्थ नंबर की टीम है। तो दोनों टीम की जो पोजीशन है उसमें भी काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिलता है। सेल्टिक ने इस लीग में इक्कीस मैच खेले हैं, सोलह मैच जीते हैं, तीन मैच ड्रॉ खेले, सिर्फ दो मैच हारे हैं। अटैक वाइज पचास गोल करें, डिफेंस वाइज पंद्रह गोल कंसीड किए हैं। तो इक्कीस मैच में पचास गोल करना, तो पर मैच में इस टीम का जो एवरेज है ना गोल करने का, कम से कम आपको दो गोल का देखने मिलेगा। और कभी कभी तो हल्की टीम के सामने तीन या चार गोल भी कर देती है। और ये टीम काफ़ी ज़्यादा अटैकिंग टीम मानी जाती है फिलहाल टाइम पर। ओके, अब हम बात करें डिफेंस के बारे में, तो इक्कीस मैच में सिर्फ पंद्रह ही गोल डिफेंस वाइज कंसीड किए। तो ऑन एन एवरेज अगर देखा जाए डिफेंस वाइज पर मैच में एक गोल कंसीड भी नहीं करती, हर दो मैच में एक गोल कंसीड करती, वरना गोल भी कंसीड नहीं करती और मैच को एक तरफा जीत लेती है। तो इस टीम का अटैक और डिफेंस बहुत ज़्यादा मजबूत है। ओके, अब हम बात करें मीरेन के बारे में, तो इस टीम ने इक्कीस मैच खेले हैं, सिर्फ आठ मैच जीते हैं, पाँच मैच ड्रॉ खेले, आठ मैच में हार का सामना किया। अटैक वाइज चौबीस गोल करें, डिफेंस वाइज इक्कीस पच्चीस गोल कंसीड किए हैं। तो दोस्त इक्कीस में चौबीस गोल करना, तो पर मैच में इस टीम का अटैकिंग एवरेज एक गोल का है। और कभी-कभी ये टीम हल्की टीम के सामने गोल करती है दो, वरना दो गोल नहीं कर पाती। डिफेंस देखा जाए तो इक्कीस में पच्चीस गोल डिफेंस वाइज कंसीड किए हैं, तो डिफेंस वाइज ये टीम कहीं ना कहीं पर मैच में गोल कंसीड करने का एवरेज रखती है। तो दोस्त इस लीग के अनुसार ये तो क्लियर है कि सेल्टिक की टीम इस मैच में एक फेवरेट टीम है विन करने के लिए। तो दोस्त अब बात आती है कि अब इस मैच का स्कोर लाइन प्रेडिक्शन क्या होनी चाहिए। तो दोस्त आज का जो मैच है वो सेल्टिक के होम ग्राउंड में खेला जाएगा और सेल्टिक अपना होम में बहुत ज़्यादा अटैकिंग गेम खेलती है और डिफेंस से गोल कंसीड भी नहीं करती। और आज के मैच में सेल्टिक की टीम एक फेवरेट टीम है। देखो मुझे लगता है कि तीन गोल सेल्टिक आराम से करेगी और इस मैच में गोल लेस रहेगी सेंट मीरेन। ओके, अगर गोल आएगा तो एक आ सकता है, वरना चांस are very less. तो इसलिए मेरा प्रेडिक्शन इस मैच को लेकर है सेल्टिक थ्री जीरो से विन करेगी। अब थ्री जीरो के प्रेडिक्शन का अनुसार हमें इस मैच में अपनी फैंटेसी की टीम को क्रिएट करना। अब टीम में किस प्लेयर को लेकर चलना और किसको कैप्टन देना, किसको वाइस कैप्टन देना, ये सारी जानकारी दोनों टीम की पॉसिबल लाइनअप और प्लेयर का स्टेट्स के अनुसार दी जाएंगे। ओके, और हाँ दोस्त, अगर आपने हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसी प्रकार की वीडियो इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करना और साथ ही में बेल आइकन को ऑन करना, ताकि आपके पास नेक्स्ट मैच की वीडियो के नोटिफिकेशन मिस ना हो। और इस मैच की जो आज समोली की टीम रहेगी वो आपको हमारे Telegram Channel पर मिलेगी। Telegram Channel का जो लिंक है इसी वीडियो का टॉप का कॉमेंट में है और वीडियो का डिस्क्रिप्शन में है। आप वहाँ से हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर लेना, जो लिंक दिया है उसी से। लेकिन सर्च करके ज्वाइन बिल्कुल मत करना, क्योंकि सर्च करने पर बहुत सारे फेक चैनल आते हैं, उनसे बचने का आसान तरीका है जो लिंक दिया है उस लिंक पर क्लिक करके Telegram Channel को ज्वाइन करें। ओके, तो चलिए अब हम लाइनअप पर नज़र डालते हैं। सबसे पहले जो आज के मैच में सेल्टिक एफसी है उसके लाइनअप आपको फोर थ्री थ्री के फॉर्मेशन से देखने को मिलेगी और हर एक प्लेयर का स्टेट्स मैंने यहाँ पर मेंशन की कि कौन से प्लेयर ने टीम के लिए कितने मैच खेले हैं, कितना मैच में स्टार्ट कर चुका है और कौन से प्लेयर जो हर मैच में नब्बे मिनट खेलता है, गोल भी करता हो, असिस्ट भी करता हो। तो लाइनअप को समझेंगे पहले, स्टेट्स को बाद में। देखो गोल कीपिंग सेक्शन में हार्ट लेगा और सेल्टिक का हमें गोलकीपर लेकर नहीं चलना, क्योंकि हमने देखा कि दूसरी टीम ज़्यादा वीक है अटैक वाइज, तो गोलकीपर उसी का लेकर चलना। अब हम बात करें डिफेंस के बारे में, तो जॉनस्टन और टेलर दोनों फुल बैक रहेंगे। और देखो फुल बैक का काम जो रहता है ना वो असिस्ट पोटेंशियल काफ़ी हाई रहते हैं। अगर टेलर को देखा जाए तो हमें ग्रैंड लीग में ट्राई को मतलब ट्राई करना चाहिए, और जॉनस्टन को एक दो टीम में, बल्कि हमें वेल्स और सकाल्स में से एक को लेकर चलना है। मैं पोजीशन को देखते हुए सकाल्स को एज ए पिक करके चला हूँ। ओके, बाकी वेल्स को ट्राई कर सकते हो। आपको लगता है कि ये मैच एक लो स्कोरिंग जाएगा तब मैं हाई स्कोरिंग कर रहा हूँ तो उसके हिसाब से ड्रॉप। ओके, अब हम बात करें मैट और रिली, इस टीम की तरफ से एक ऐसा प्लेयर है जो गोल और असिस्ट और विदाउट गोल पॉइंट देने की काफ़ी ज़्यादा चांसेस रखता है। तो भाई इनको तो मिक्स करना थोड़ा मुश्किल है मेरे लिए, तो मैं इनको अपनी टीम में अभी के लिए लेकर गया हूँ। ओके, अब हम बात करें कार्ल मैकग्योर, इस मैकग्रोर इस टीम की तरफ से एक अच्छा खासा प्लेयर जो विदाउट गोल पॉइंट देता है। गोल असिस्ट का ज़्यादा तो मैं नहीं कहूँगा, लेकिन असिस्ट कभी कभी निकाल लेता है। और इस टीम का कैप्टन भी हर मैच में नब्बे मिनट खेलता है, तो इनको आप ट्राई कर सकते हो ग्रैंड लीग में। और यहाँ से बर्नार्डो देखो ये नब्बे मिनट नहीं खेलता, इसका जितना मैंने देखा नब्बे मिनट नहीं खेलता, दो चार मैच इसको स्टार्ट मिला है, जब भी स्टार्ट किया इसने गोल जरूर किया है। और आज सामने वीक टीम है, क्या पता इसका फिर से गोल आ जाए। डेजन मीडा जापानीज लीग का एक बेहतर फिनिशर है, तो हम इनको लेकर चलेंगे और ये एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है। और हम बात करें फुरुहाशी, जब से आया टीम के लिए काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस इसने करके दिया है, गोल में असिस्ट में हर मैच में नब्बे मिनट खेलने का पूरा खेलने का चांस रखता है, तो हम इनको भी लेकर चलेंगे। ओके, अब हम बात करें पाल्मा के बारे में, तो पाल्मा भी एक इंपॉर्टेंट प्लेयर, जैसे कि मैंने आपको बताया ये टीम बहुत ज़्यादा अटैकिंग टीम है, तो इनको भी लेना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि ये टीम बहुत ज़्यादा अटैकिंग गेम खेलती है, तो अटैकर का गोल आने का चांसेस वेरी वेरी हाई। तो उस कंडीशन के अनुसार अगर देखा जाए तो हमें सात प्लेयर लेना चाहिए, Palma, Furuhashi, Maeda, Matt O'Riley, Taylor, Johnston, ये वो प्लेयर्स हैं जिनको मैं बिल्कुल भी मिस आउट नहीं करूंगा। अब साथ में प्लेयर या तो अपनी टीम में बर्नार्डो लो, या अगर आपको डिफेंस प्लस अटैक चाहिए तो यहाँ से मैं ग्रेगोर को ले सकता हूँ, लेकिन मैं अपनी टीम में सकालेस को अभी के लेकर लेकर चला हूँ। लाइन अप आने के बाद क्या पता मैं इनको ड्रॉप कर लूँ और अपनी टीम में एक अटैकर और एक्स्ट्रा कर दूँ। बाकी हर एक प्लेयर का स्टेट्स आपके सामने एग्जाम्पल मैं देता हूँ, समझ आप लेना। जैसे कि फुरुहाशी इस टीम के लिए इक्कीस मैच खेल चुका, अठारह मैच में स्टार्ट कर चुका, जब भी टीम के लिए खेला हर मैच में अस्सी और नब्बे मिनट के बीच में खेला है और आठ गोल भी कर चुका है और तीन असिस्ट भी निकाल चुका है। तो इसी तरह आप हर एक प्लेयर का स्टेट्स को इजीली रीड आउट कर सकते हैं कि कौन कौन से प्लेयर इस टीम की तरफ से मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर है। ओके, तो चलिए अब हम दूसरी टीम के लाइनअप को देखेंगे। जैसे कि आज के मैच में सेंट मिरेन है, इसके लाइनअप आपको थ्री फोर टू वन के फॉर्मेशन से देखने को मिलेगी। और ये जो लाइनअप है ना, ये बहुत ज़्यादा डिफेंसिव लाइनअप है, अटैकिंग नहीं कह सकता। हाँ, गोल कर देती है ये लाइनअप भी, लेकिन ये डिफेंस वाइज लाइनअप है। ओके, हर एक प्लेयर का स्टेट्स मैंने यहाँ पर मैंशन की है, आप हर एक प्लेयर का स्टेट्स को देख सकते हो। लेकिन हम सबसे पहले गोल कीपिंग सेक्शन को स्टार्ट करते हैं, जैसे कि हैमिंग रहेगा और हमें आज के मैच में इन्हीं को लेकर चलना। अगर हम ग्रैंड लीग टीम भी बना रहे हैं तो बीस बना रहे हैं तो कम से कम पंद्रह टीम में इनको लेना। ओके, अब हम बात करें टेलर, गोकिक और बोल्टन। देखो सेंटर बैक हैं, पासेस से पॉइंट देते हैं, इंटरसेप्शन टेकल का चांसेस नहीं रहेंगे, तो इसलिए मैं ज़्यादा इनसे उम्मीद नहीं करूंगा। लेकिन उस कंडीशन में आपके पास दो फुल बैक इस टीम के लिए विंग के तौर पर जो देखने को मिलेंगे, तानसेर और यहाँ से फ्रासेर। देखो दोनों का पास इंटरसेप्शन टैकल पासेस इनका पॉइंट बहुत आएंगे, लेकिन पोटेंशियल अगर देखे जाए तो असिस्ट की, तो यहाँ से तानसेर एक असिस्ट पोटेंशियल है। अभी तक फ्रेशर ने अभी तक एक भी असिस्ट नहीं निकाला, लेकिन मुझे लग रहा है कि पोजीशन जो है उसके हिसाब से इसका पॉइंट ज़्यादा आएंगे। ओके, अब हम बात करें यहाँ से एम हारा है, बैकश है। बैकश ये इससे पहले ये I think जहाँ तक मुझे याद है ये ऑस्ट्रेलिया के ए लीग में खेल चुका है और वहाँ पर भी इसका डिफेंस नंबर अच्छा था, लेकिन यहाँ पर इतना ज़्यादा डिफेंस नंबर नहीं है, क्योंकि कभी-कभी इसको नब्बे मिनट मिलते हैं, कभी-कभी नहीं मिलता है। लेकिन जो एम ओ हारा है ना, इस टीम की तरफ से कैप्टन भी है और इस टीम के लिए गोल असिस्ट में भी कंट्रीब्यूशन कर देता है। मैं इनको इसलिए लेकर चला हूँ क्योंकि पेनल्टी टेकर भी। ओके, अब पिछले मैच में किल्टी ने भी पेनल्टी ली थी, तो भैया इनको भी लेकर चलेंगे। ओके, यहाँ पर जेमिनसन है, मैं अभी के लिए इनको करके चला हूँ मिस आउट, क्योंकि मैं इनसे ज़्यादा उम्मीद नहीं कर रहा हूँ। लेकिन इस टीम तरह से मांड्रोन जो कि इस टीम का एज ए फॉरवर्ड है, अभी तक टीम के लिए काफ़ी मैच खेल चुका है, लेकिन तीन गोल एक असिस्ट ही निकाला। तो ये टीम इतना ज़्यादा अटैकिंग गेम नहीं खेलती। अगर उसके हिसाब से देखा जाए जिस तरह अटैकिंग नहीं खेलती, तो हमें सिर्फ चार प्लेयर चाहिए, हैमिंग, एम ओ हारा, तानसेर, ये तीन प्लेयर और चौथा प्लेयर या तो मैं अपनी टीम में किल्टी रखूँगा या अपनी टीम में मैंडरोन रखूँगा, इन दो में से एक को सेलेक्ट करूँगा। लेकिन अभी के लिए मैं किल्टी को ही पिक कर चला हूँ। ओके, बाकी हर एक प्लेयर का स्टेट्स आपके सामने इजीली कॉन्फिडेंस साथ हर एक प्लेयर का स्टेट देख सकते हो। एग्जाम्पल मैं देता हूँ, समझ आप लेना। जैसे ग्रेग किल्टी टीम के लिए इक्कीस मैच खेल चुका, इक्कीस इक्कीस मैच में स्टार्ट कर चुका। जब भी टीम के लिए स्टार्ट करता है हर मैच में कितना मिनट खेलता है, कम से कम सत्तर और अस्सी मिनट के बीच में खेल लेता है, कभी कभी तो नब्बे मिनट खेलता है। तीन गोल कर चुका है, तीन असिस्ट निकाल चुका है। तो इसलिए इंपॉर्टेंट प्लेयर, पिछले मैच में इसने एक गोल किया था, वो भी पेनल्टी में। ओके, तो हर एक प्लेयर का स्टेट्स को आप इजीली रीड आउट कर सकते हो। तो चलिए दोनों टीम की जो लाइनअप देखिए, उसी लाइनअप को ध्यान में रखते हुए हमें प्लेयर्स को सेलेक्ट करना है। अब उन्हीं प्लेयर्स को हमें अपनी फैंटेसी टीम में किसको कैप्टन देना है और किसको वाइस कैप्टन देना है। तो चलिए अब इस मैच की टीम की कॉम्बिनेशन देख लेते हैं। तो दोस्त अभी के लिए जो मैं टीम बना के चला हूँ वो इस प्रकार है। अब इस टीम में बात की जाए तो कैप्टनसी की, इसमें कोई शक नहीं कि मैं फुरुहाशी को अपनी टीम का कैप्टन रखूंगा। ओके, अब वाइस कैप्टनसी की बात की जाए तो आपके पास ऑप्शन निकल कर आएंगे दो बेस्ट। पहली चॉइस देखी जाए तो डेजन मीडा इस टीम की तरफ से मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर है, जो कि सेकंड हाईएस्ट गोल है। सेकंड में आपको मैट और रोली, मतलब रियली एक इंपॉर्टेंट प्लेयर, इनको भी बना सकते हो वाइस कैप्टन। मैं अभी के लिए कैप्टन देकर चला हूँ यहाँ से फुरुहासी, वाइस कैप्टन अभी के लिए मीडा मीडा को लेकर चला। ओके, कुछ भी चेंजेस होंगे तो आफ्टर लाइनअप इस मैच जो फाइनल टीम रहेगी वो आपको Telegram Channel पर पोस्ट कर दी जाएगी। लेकिन आप डिफेंस में अगर सेलेक्ट करना चाहते हो किसी कैप्टन वाइस कैप्टन को तो यहाँ से टेलर को ट्राई कर सकते हो। ओके, और यहाँ पर अगर अदर टीम में देखना चाहते हो तो एक बेस्ट प्लेयर आपके पास देखने मिलेगा किल्टी, और यहाँ से एम ओ हो रहा है जो कि विदाउट गोल पॉइंट देता है, गोल असिस्ट का चांसेस इसलिए बना रहता है क्योंकि इस टीम की तरफ से पेनल्टी लेता है। ओके, तो कुछ भी चेंजेस होंगे तो after line of Telegram channel post कर दी जाएगी। और हाँ, कोशिश करना यार इस मैच में आप खुद से टीम बनाओ, क्योंकि मैंने वीडियो में जो आपको इन्फॉर्मेशन दी है अगर आप उस इन्फॉर्मेशन का यूज करोगे ना, अगर आप यूज करके टीम बनाओगे तो कॉन्फिडेंस आपका अलग ही लेवल का रहेगा। Hope so well in this match. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टेक केयर, बाय।